नमस्कार दोस्तों सर्दी जुखाम, एलर्जी या नजला के लक्षन जैसे नाक से पानी बहना, आखों से पानी आना, आख नाक या गले में खुजली होना, छींक आना, नाक का बंध होना, गले में खराश होना और खासी होना आदी लक्षनों से राहत पाने के लिए नौबलोग टैबलेट का उ करती हैं साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में नौब लोग टैबलेट की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में नौब लोग टैबलेट की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते है जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, सिरदर्ध होना, मुँ में सूखापन होना, शरीर में थकान वसुस्ती होना, हलका हलका सिर घूमने का आभास होना और नींद अधिक आना आधी साइड इफेक्ट्स नौबलोक टैबलेट की वज़ा से हो सकते हैं. ज्यादा डोज में नौबलोक टैबलेट को लेने की वज़ा से लिवर डैमेज हो सकता है, इसलिए आपको नौबलोक टैबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए. अब हम डिसकस करेंगे कि नौबलोक टैबलेट को कैसे लेना रेकेमेंड नौबलोग टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है आम तौर पर बारा साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर नौबलोग टैबलेट को दिन में दो से लेकर तीन बार लेने की सलाह देते हैं नौबलोक टैबलेट की डोज, उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको नौबलोक टैबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृपिया वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। बारह साल से कम उम्र के बच्चों को नौबलोक टैबलेट को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं देना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि नौबलोक टैबलेट को लेते समय क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए। नौबलोग टैबलेट के साथ आपको शराब का सेवन नहीं करना चाहिए और नौबलोग टैबलेट को लेने के बाद ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतर्क्ता की आवशक्ता होती है क्योंकि नौबलोग टैबलेट को लेने के बाद कुछ व्यक्तियों को नीन अधिक आ सकती है जुखाम खांसी को जल्दी ठीक करने के लिए आपको नौबलोग टैबलेट के साथ साथ हर रोज दिन में दो से लेकर तीन बार गर्म पानी की भाप लेनी चाहिए और बर्फ वज्यादा ठंडे पानी का सेवन नहीं करना चाहिए लिवर या किडनी की कोई गंभीर बीमारी होने पर, दिल से संबंधित कोई गंभीर बीमारी होने पर, बलड प्रेशर बहुत ज्यादा होने पर, पुरुषों में प्रोस्टेट का साइस ज्यादा होने पर नौब लोग टैबलेट को लेना recommended नहीं होता है. इसलिए इन कंडिशन्स में डौक्टर की सलाह के बिना नौब लोग टैबलेट को नहीं लेना चाहिए. अगर किसी व्यक्ति को नौब लोग टैबलेट या इसके किसी भी इंग्रीडेंट से allergy है, तो ऐसे व्यक्तियों को नौब लोग टैबलेट का सेवन नहीं करना चाहिए. और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डौक्टर को भी बताना चाहिए. प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए नौब लोग टैबलेट का सेवन करना recommended नहीं है. और स्तनपान करा रही महिलाओं को डौक्टर केवल ज्यादा जरूरत पढ़ने पर ही नौब लोग टैबलेट को लेने की सलाह देते हैं. वैसे नौब लोग टैबलेट मा के दूद में थोड़ी सी मात्रा में निकलती है. लेकिन इसकी वज़ा से दूद पीने वाले बच्चे में अभी तक कोई साइड इफेक्स नोटिस नहीं किये गए है. इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपा करा रही महिलाओं को नौब लोग टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए. और डॉक्टर की सलाह के बिना प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को नौब लोग टैबलेट को नहीं लेना चाहिए. वीडियो को देखने के झाल झाल